नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल एगरी एक्सपर्ट आसीन है दोस्तों मैं गोविद मेवाडा और आज हम बात करेंगे विश्व परियावन दिवस के बारे में दोस्तों जैसे हम जानते हैं हर वर्स पांच जून को सभी पूरा विश्व अंतराश्टे परियावन दिवस मनाता है विश्व परियावन दिवस मनाता है वर्ल्ड एंवार्मेंट दे मनाता है तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि विश्व परियावन दिवस सबसे पह जिस organization ने इसे लागू किया था उसके पीछे इनका जो उद्देश यह है वो क्या था तो दोस्तो हम बात करें इसके इतिहास की तो विश्व परियावन दिवस सर्व परत्म लागू करने वाले अगर union की या organization की बात करें तो संयुक्त राष्ट संग या UN ने सबसे पहले 1972 तक एक मिटिंग होती है यूँ कि दीजे एक पूरा का पूरा और्गनाइजेशन जो है संयुक्त राष्ट संग के 119 देश उस समय पे सारे मिलके एक मिटिंग रखते हैं और इस बेठक में विश्व परियावन दिवस मनाने के सम्मंद में भी एक बिंदू रखा जाता है ज याद रखेगा दोस्तों कहीं क्यूशन पूछा जाए या आपकी जानकरी के लिए भी थोड़ा सा आप याद रखें पांच जून 1974 को सबसे पहला विश्व परियावन दिवस मनाया गया और तब से लेकर आज तक हर वर्स विश्व परियावन दिवस मनाया जाता है वर्ड संयुक्त राष्ट संग के द्वारा किया जाता है तो दोस्तों इसमें हर वर्स संयुक्त राष्ट संग के द्वारा परिवर्तन किये जाते हैं और अलग-अलग देसों में अलग-अलग थीम रखी जाती है और उसके आधार पर पूरे वर्स या जिस दिन हम ये कारिय करम कर कि 2019 में परियावन दिवस की थीम क्या थी तो 2019 में दोस्तों हम विश्व परियावन दिवस की जो थीम की बात करें तो जो थीम रखी गई थी वो एर पॉल्यूशन थी वायू प्रदूशन थी दोस्तों हम बात करें वायू प्रदूशन या किसी भी तरह के प्रदूशन को तो प्रियावण ने उतना ही मानव जीवन को अस्तिवियस्त या असंतुलित कर दिया है तो जो 2019 की थीम रखी गई थी वो रखी गई थी ऐर पॉलूशन के संबंदित की हमें कम से कम वायू प्रोडूशन कैसे किया जाए कैसे हम वायू प्रोडूशन से रोक सकते हैं कम कर सकते है इसके बारे में पूरे वर्ष इसके थीम पे कारिय किया गया था संकल पे लिये जाते हैं और उसके बाद अगर हम दोस्तों बात करें 2020 की तो 2020 की जो थीम थी वो थीम थी टाइम फॉर नेचर अर्थार्थ प्रकरती के लिए समय दोस्तों ये मान के चलिए और ये थम रूल है जितना हम प्रकरती के नजदीक रहेंगे जितना हम प्रकरती को समय देंगे प्रकरती हमारे लिए उतना ही return gift देती है जैसे जैसे हमने प्रकरती को समय देना छोड़ दिया है जैसे जैसे हमने प्रकरती के साथ अपना किनारा कर दिया है वैसे ही प्रकरती ने भी हमारे साथ किनारा करना सुरू कर दिया है तो दोस्तों कोशिश कर यही करनी चाहिए कि हम जितना प्रकरती के नजदीक रहें जितना प्रकरती को टाइम दे पाएं उतना बेटर है तो ये 2020 की theme थी दोस्तों उसके बाद अगर हम बात करें वर्तमान इस साल की currently theme क्या है तो ecosystem restoration अब दोस्तों ecosystem restoration क्या है पारिस्तिति की तंत्र हम पढ़ते आए हैं अब उस पारिस्तिति की तंत्र में जो जो तकनीक बड़ी है यह यूं कीजिए कह दीजिए विज्ञान ने प्र गरती की है वैसे वैसे पारिस्तिति की तंत्र तूड़ता हुआ नजर आ रहा है कहीं उसके में खराबिया या कहीं खामिया नजर आ रही है तो इस साल की जो theme है वो वापस जो ecosystem खराब हो चुका है बिगड हो चुका है उसको कहीं न कहीं हम सुदार सके restore कर सके इस से संकल्प लेते हैं आये हम सभी कि इस विश्वप्रयावण दिवस पर नक्यवल नामात्र के status लगाने के लिए नक्यवल NAM मात्र केसू प्रचार के लिए हम विश्वप्रयावण दिवस मनाएं जबकि कोई एक ऐसा काय़िये आप एक पॉदाए लगा लीजिये जिसका संकल्प ले है कि मैं इसकी देखभाल पूर्ण करूंगा हमें 10 पॉदे नहीं लगाने हमें 50 पॉदे नहीं लगाने हमें quantity पे नहीं जाके हमें quality पे ध्यान देना है एक पोदाई लगाईए सर्वाईव करवाईए उसे दो चार पांच साल जब तक उसे आपकी आवेशक्ता है आप उसकी देखबाल कीजिए तब ही कहीं जाके सही माईनों में विश्व प्रियावन दिवस के जो हम मनाने की जो बात करते हैं वो कहीं जाके सिद होगी धन्यवाद दोस्तों उमीद करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद भी आई होगी और साथी साथ आज इस विश्व प्रियावन दिवस पर आप सभी साथी जो देख रहे हैं जितने भी वीवर्स हैं जितने भी मेरे साथी हैं वो सभी एक संकल्प ले कि कम से कम एक प कर दो घज के भी आपको प्रियायत कि ज बारता हूआ है जितना जतकी स्थक्त करता है